नमस्ते बच्चों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel A M S संपूर्ण ज्ञान पे। और आज फिर से हम आप लोगों के बीच एक प्यारा सा स्टोरी लेके आए हैं, मुरलीज मैंगो ट्री, मतलब मुरली का आम का पेड़। क्या है ये स्टोरी देखेंगे, लेकिन आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखें। छोटा सा वीडियो है, पाँच मिनट का वीडियो होगा, आप इसको पूरा देखें तभी आप समझ पाएंगे। Name the trees that give fruits, मतलब नाम उस पेड़ का जो देता है फल, मतलब नाम बताना है उस पेड़ का जो फल देता है। यहाँ पे इस दैट का मतलब वह नहीं है, दैट का मतलब है जो, गिव मतलब देता है, फ्रूट्स मतलब फल। क्या है? वन डे मतलब एक दिन, Murali ate a mango. Eat ate eaten होता है, तो यहाँ पे एट है यानी वर्ब का पास्ट फॉर्म यूज किया गया है, मतलब वन डे मतलब एक दिन, मुरली एट मुरली ने खाया, अ मैंगो एक आम, ही थ्रू, थ्रो का मतलब होता है फेंकना, उसका पास्ट फॉर्म है, दूसरा रूप है थ्रू मतलब फेंक दिया, ही थ्रू मतलब उसने फेंक दिया, द सीड, सीड का मतलब होता है बीज, तो आम का जो बीज हुआ उसको उसने फेंक दिया। कहाँ फेंक दिया? बिहाइंड हिज हाउस, हाउस मतलब घर, हिज मतलब अपने, बिहाइंड मतलब पीछे, मतलब अपने घर के पीछे उस बीज को उसने फेंक दिया। मैनी मंथ्स लेटर, मैनी मतलब बहुत, मंथ्स मतलब महीने, लेटर मतलब बाद में, मतलब कई महीने बाद में, ही साव उसने देखा, सी का मतलब होता है देखना, उसका पास्ट फॉर्म लगा है साव, तो ही साव उसने देखा, क्या देखा? अ प्लांट एक पौधा। ही वाटर्ड, वाटर का मतलब होता है पानी, लेकिन यहाँ पे ईडी लगाया है यानी इसको वर्ब के रूप में, क्रिया के रूप में इस्तेमाल किया है, और ये सेकेंड पार्ट है वर्ब का। तो ही वाटर्ड मतलब उसने पटाया या उसने सिंचाई किया, किसका? द प्लांट मतलब उस पेड़ का जो उसके सीड से निकला था। एवरी डे हर दिन, प्रत्येक दिन उसने उसकी सिंचाई की। द प्लांट ग्रू, ग्रो का मतलब होता है उगना, बढ़ना, और ग्रू मतलब पास्ट फॉर्म है, तो द प्लांट ग्रू मतलब बड़ा हुआ, into a big mango trees मतलब एक बड़े आम के पेड़ के रूप में वो बड़ा हुआ। एवरी समर मतलब प्रत्येक गर्मी, मैनी मैंगोज मतलब बहुत सारे आम, ग्रो उगते हैं, ऑन इट इसमें, किसमें? उस प्लांट में। Murali and his friends, Murali और उसके दोस्त लोग, ईट मतलब खाते हैं, देम उन्हें, किसे? उस मैंगो को जो फल रहा है अब।
Now Murali has become old. Now मतलब अब, मुरली हैज़ बिकम मतलब मुरली हो चुका है, ओल्ड मतलब बूढ़ा, बिकम का मतलब होना बनना होता है, तो मुरली हैज़ बिकम तो मुरली हो चुका है बूढ़ा। तो मुरली अब क्या हो गया, बूढ़ा हो चुका है। बट लेकिन द ट्री मतलब वो पेड़, गिव्स देता है, मैंगोज मतलब आम, इवन टुडे मतलब आज भी, यहाँ इवन का मतलब हुआ भी, टुडे मतलब आज, तो आज भी वो पेड़ आम देता है। मुरलीज चिल्ड्रन मतलब मुरली के बच्चे, ऑल्सो मतलब भी, ईट मतलब खाते हैं, द मैंगोज मतलब वो आम या उस गाछ के आम, उस पेड़ के आम। तो Murali's children also eat the mangoes मतलब मुरली के बच्चे भी आम खाते हैं। इस तरह से ये एक प्यारा सा छोटा सा वीडियो क्लास था। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को देखते हुए लास्ट तक आ गए होंगे। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो क्लास कैसा लगा, या फिर इसमें आपका और कुछ रिक्वेस्ट है तो उसको भी बताएं कि आप किस तरह से इसको पढ़ना समझना चाहते हैं। तो मिलते हैं हम इसके अगले वीडियोस में।